नमस्कार, जोहार, राधे राधे। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल मूव ऑन Study में। इससे पहले आज मैं आप लोगों का एक मोटिवेशनल कोट्स के साथ स्टार्ट करता हूं। तो मैं सबसे पहले एक मोटिवेशनल कोट स्टार्ट करता हूं। कहते हैं फ्रेंड, शोर मत कर अभी गमों की रात है, शोर मत कर अभी गमों की रात है, धज्जियां उड़ा देंगे बस कुछ दिनों की बात है। तो चलिए इसी मोटिवेशनल कोट्स के साथ मैं आज आप लोगों का साइंस क्लासेस में स्टार्ट करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आज आप लोगों के सामने सेट नंबर फोर स्टार्ट करता हूँ। क्लियर? तो चलिए, तो फर्स्ट क्वेश्चन is now, क्या लिख रहा फ्रेंड्स, यदि आपतित किरण और प्रवर्तित किरण के बीच 90 डिग्री का कोण बनता है तो प्रवर्तन कोण क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका कंसेप्ट के साथ मैं बताता हूँ पूरे विस्तार पूरे। देखिए सबसे पहले मैं एक मिरर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मिरर के नीचे जो कलर जो किया होता है, ये जो चमकीला भाग होता है, इसे हम लोग बोलते हैं सिल्वर नाइट्रेट। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं देखिए सबसे पहले देखिए कोई ये आने वाली किरण को बोलता हूँ मैं आपतित किरण। क्लियर है? अब ये टकरा के पुनः वापस लौटे, इसे बोलते हैं प्रवर्तित किरण। अब ये दोनों के बीच में एक लाइन होती है, इसे हम लोग बोलते हैं अभिलंब। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? अभिलंब। अब ध्यान दीजिएगा मैं जो बता रहा हूँ आप लोग को, यानी अभिलंब और आपतित किरण के बीच जो कोण बनता है उसे बोलते हैं आपतन कोण। फिर अभिलंब और प्रवर्तित किरण के बीच जो कोण बनता है उसे बोलते हैं प्रवर्तन कोण। क्लियर है फ्रेंड्स? अब कंसेप्ट के अकॉर्डिंग चले ना, तो प्रवर्तन के नियम ये बोलता है एंगल आई और एंगल आर बराबर होता है आपस में, यानी कि आपका फ्रेंड्स कोण आई या कोण आर आर हमेशा दोनों आपस में क्या होता है फ्रेंड्स, बराबर होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? बराबर होता है। तो देखिए कोण आई, तो एंगल आई या आर बराबर होता है, तो इसमें तो कुछ नहीं दिया है, तो हम लोग क्या मानेंगे, दोनों को मान लीजिए एक्स मानते हैं, तो एक्स एक्स हो गया फ्रेंड्स। ठीक है ना। अब देखिए दोनों के बीच का, तो देखिए यहाँ भी एक्स है यहाँ भी एक्स है, तो दोनों के बीच का माना ना, तो एक्स एक्स को क्या हो जाएगा, टू एक्स जुड़ जाएगा ना, क्योंकि दोनों के बीच क्या है, तो एक्स एक्स क्या, टू एक्स बराबर कितना वैल्यू दिया, नाइन्टी दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स एक्स का वैल्यू अगर मैं निकालता हूँ तो कितना आएगा, फोर्टी फाइव आएगा। कितना आएगा फ्रेंड्स, फोर्टी फाइव। तो फ्रेंड्स I का वैल्यू होगा फोर्टी फाइव और आर का भी वैल्यू कितना होगा, फोर्टी फाइव। अर्थात फ्रेंड्स प्रवर्तन कोण का भी मान कितना होगा, फोर्टी फाइव डिग्री। तो यानी ऑप्शन नंबर बी होगा। अगर आपतन कोण का भी बोलेगा तो भी फोर्टी फाइव और प्रवर्तन कोण का भी बोलेगा तो भी फोर्टी फाइव। अब कंसेप्ट के साथ मैं बताया हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन is now, ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग को मैं एक कंसेप्ट बताता हूँ। देखिए सबसे पहले देखिए आप लोग को ध्यान दीजिएगा, कंसेप्ट के साथ अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। सबसे पहले देखिए मान लीजिए कि मैं एक ये अवतल दर्पण खींचा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए ये जो लाइन होता है, अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि पोल है, ये होता है फोकस डिस्टेंस और ये होता है सेंट्रल। तो सी और एफ को जो लाइन जो मिला था फ्रेंड्स, इसे हम लोग बोलते हैं मुख्य अक्ष, अर्थात इसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा कितना, ऑप्शन नंबर सी हो गया। क्लियर फ्रेंड्स, तो मुख्य एक्सिस से करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन नंबर सी क्या लिख रहा है, मुख्य अक्ष कहते हैं। क्लियर है, चलिए and very next question is now, यदि एफ बराबर 16 सेंटीमीटर है तो आर क्या होगा। तो फ्रेंड्स कंसेप्ट याद रखिए, एफ जो होता है ना आर बाय टू होता है, यानी फोकस दूरी जो होता है ना वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। तो आर का वैल्यू कितना है, 16, तो 16 को दो से डिवाइड कीजिए, कितना आ रहा है फ्रेंड्स, 8 सेंटीमीटर। यानी इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स कितना आ रहा है, 8 centimetre, in option number B. And very next question is now, किसी अवतल दर्पण में वस्तु को कहाँ रखा गया है जिससे वस्तु उसका सीधा और आवर्धित, देखिए फ्रेंड्स क्या लिखा, सीधा और आवर्धित, कुछ नहीं करना। देखिए मैं एक कंसेप्ट बताता हूँ, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले मैं let us draw a concave lens, concave mirror. मान लीजिए कि मैं एक कनकेव मिरर ड्रॉ किया हूँ फ्रेंड्स, तो देखिए इसमें कंसेप्ट होता है, मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। देखिए सबसे पहले ये लाइन होता है प्रिंसिपल एक्सिस होता है, ये फोकस होता है और ये आपका सेंट्रल होता है, ये इन्फिनाइट होता है। तो मैं एक ट्रिक दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले इमेज बैठाने को किसी वस्तु को, तो नंबरिंग कीजिए one two three four five six कीजिए। क्लियर फ्रेंड्स, अब काउंटिंग कीजिए अपोजिट से one two three four five और ये सिक्स। तो याद देखिए अवतल दर्पण द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है वास्तविक और आभासी दोनों होता है। बशर्ते ध्यान दीजिएगा, अगर बाईं साइड बन रहा, अगर बाईं साइड बन रहा फ्रेंड्स तो हमेशा वह वास्तविक होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, वास्तविक होता है। लेकिन दाईं साइड अगर बना तो वह आभासी होगा, और आभासी होने की वजह से आभासी, तो देखिए आभासी है ना तो लास्ट में सी आ रहा, तो आभासी के साथ साथ एज वेल एज सीधा भी होगा, और यहाँ वास्तविक के साथ साथ उल्टा होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा, किसी अवतल दर्पण में वस्तु कहाँ रखा गया कि जिससे वस्तु सीधा और आवर्धित, तो देखिए सीधा और आवर्धित यानी सीधा यहाँ पे आ रहा ना, तो देखिए छठा पॉइंट यहाँ पे आ रहा, तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा यानी सिक्स पॉइंट है ना, यानी यहाँ पे रखें तो वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ बनेगा, अर्थात यानी एफ और पी के बीच में, अर्थात एफ को क्या बोले फोकस और पी को ध्रुव। तो फ्रेंड्स पी और यानी इसका राइट आंसर होगा आपका डी, ध्रुव और फोकस के बीच रखने पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब सीधा और आवर्धित बनेगा। Clear friends, and very next question is now, उत्तल दर्पण का प्रयोग निम्नलिखित में किस वस्तु में किया जाता है? तो फ्रेंड्स उत्तल दर्पण का जो प्रयोग हम लोग करते हैं ना, गाड़ी के साइड मिरर के रूप में करते हैं। क्लियर है। और हेडलाइट में हम लोग करते हैं अवतल दर्पण का, याद रखेंगे आप लोग, एग्जाम में आ सकता है। तो गाड़ी के हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, और अपना चेहरा देखने के लिए देखिए चेहरा जो हमेशा देखते हैं समतल दर्पण में देखते हैं। क्लियर फ्रेंड्स। और हजामत के लिए भी हम लोग हेडलाइट का यूज करते हैं, अर्थात अवतल दर्पण का। सोलर कुकर में भी अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। And very next question is now, क्या लिख रहा फ्रेंड्स देखिए, जब किसी सिक्का डालने पर, जल में किसी सिक्का डालने पर वह वास्तविक स्थिति से ऊपर उठा दिखाई देता है। तो देखिए ऊपर उठा दिखाई देता है फ्रेंड्स, या प्रकाश की घटना को दर्शाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी प्रकाश के अपवर्तन। तो एग्जाम्पल के साथ आप लोगों को बताता हूँ। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए कि मैं एक ड्रॉ करता हूँ, एक मान लीजिए बाल्टी है, क्या फ्रेंड्स बाल्टी है, तो इसके अंदर क्या रहेगा आप लोग बता सकते हैं? वेरी नाइस। तो फ्रेंड्स इसके अंदर मान लीजिए जल है, ये ये जल है ये, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए ध्यान दीजिए जल है, तो अगर मान लीजिए यहाँ पे सिक्का है, मान लीजिए सिक्का यहाँ पे नीचे है, देखिए मैं कलर अलग ड्रॉ करता हूँ ताकि कंफ्यूज, मान लीजिए सिक्का है तो हम लोग देखें तो हम लोग को थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ नजर आएगा। इसके पीछे रीजन होता है ना फ्रेंड्स, देखिए इसके अंदर अंदर देखिए ये हम लोग देखिए ध्यान दीजिए कंसेप्ट है ये, सबसे पहले बाहर में है, तो बाहर जो मीडियम होता है वह डेंसर मीडियम होता है। डेंसर बोले तो फ्रेंड्स हम लोग बाहर जो है ना विरल मीडियम में है, विरल माध्यम में है, क्लियर है। और पानी के अंदर का जो माध्यम होता है वह सघन माध्यम होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? सघन माध्यम है। तो जब जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है ना, तो देखिए ये अभिलंब है, तो अभिलंब की ओर नहीं बल्कि अभिलंब सॉरी बाहर अंदर की ओर आता है, यानी अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। इस वजह से अर्थात प्रकाश का अपवर्तन होता है। इसी वजह से हम लोग सिक्का ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, अर्थात प्रकाश के अपवर्तन की वजह से। And very next question is, क्या लिख रहा है फ्रेंड्स, लेंस के किस बिंदु पर प्रकाश की किरणें अपने मुख्य अक्ष से विचलित नहीं होती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स प्रकाशीय केंद्र। प्रकाशीय केंद्र। देखिए कंसेप्ट बताता हूँ ताकि आप लोगों को देखिए, ये आपका लेंस होता है, ये उत्तल लेंस है, तो यहाँ से आपका जो प्रकाशीय केंद्र होता है, यहाँ से कोई भी रेखा पार होती है ना तो वह विचलित नहीं होती है, ठीक है। And very next question is, उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं क्यों? तो इसलिए कहते हैं क्योंकि यह प्रकाश की किरणों को एक जगह एकत्र करता है। अर्थात फ्रेंड्स अभिसारी, अभिसारी का अर्थ क्या होता है? जैसे अभि यानी कि सभी को जोड़ना, अभि अर्थ होता है सभी का कंसेप्ट एक जगह पे आना। तो अभिसारी लेंस का अर्थ होता है आपका, देखिए तो यहाँ पे क्वेश्चन आएगा किस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं, तो क्या होगा? उत्तल लेंस। और क्यों कहते हैं? क्योंकि यह प्रकाश की किरणों को एक जगह पे जमा करता था, एकत्र करता है, क्लियर है। And very next question है, और जो प्रकाश की किरणों को जो फैलाता उसे बोलते हैं अपसारी। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? अपसारी। तो अपसारी लेंस किसे कहेंगे पता है? अवतल दर्पण को। समझ में आया? अवतल लेंस को। And very next question is, नेत्र में जाने वाली प्रकाश की मात्रा को कंट्रोल कौन करता था, नियंत्रण कौन करता है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, अर्थात पुतली। तो प्रकाश नेत्र में प्रकाश नेत्र में जाने वाली प्रकाश की मात्रा को जो कंट्रोल करता है उसे हम लोग बोलते हैं पुतली। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? पुतली। अब देखिए मैं ऑपरेशन करता हूँ पुतली से। सबसे पहले फ्रेंड्स पुतली का आकार, अब सॉरी पुतली का जो रंग होता है हमेशा, देखिए कौन सा कलर है? काला, अर्थात पुतली का जो रंग होता है ब्लैक होता है, हमेशा ये ब्लैक होता है, क्लियर है। अब देखिए परितारिका, ये जो है ना ये भी प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करते हैं लेकिन आंखों का, ठीक है। इसका जो रंग होता है ये कभी कभी आप लोग देखते हैं ब्राउन भी होता है किसी का, या फिर किसी का ब्लैक होता है। देखे होंगे किसी के आंखों का रंग ब्लैक होता है, किसी का ब्राउन होता है। तो फ्रेंड्स अगर किसी के आंखों का रंग ब्लैक या ब्राउन हो रहा ना, तो वह आंखों का रंग नहीं, वह परितारिका का रंग होता है, क्लियर है। अब देखिए दृष्टि पटल, तो दृष्टि पटल को हम लोग प्यार से रेटिना कहते हैं, या अर्थात यह रेटिना भी होता है, और यह आँख के सबसे बाहरी लेयर का होता है, ठीक है। अब देखिए किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है फ्रेंड्स रेटिना पे ही बनता है। कहाँ पे बनता है? रेटिना पे। अब क्वेश्चन अगर आता है आप लोगों के एग्जाम में रेटिना पर प्रति, बना प्रतिबिंब कैसा होता है, तो याद रखिएगा वास्तविक होता है। तो वास्तविक के साथ साथ आप लोगों के लिए उल्टा होता है, हम हमारे लिए भी तो वास्तविक के साथ साथ उल्टा होता है। लेकिन हम लोग के आंखों के सामने एक ऑप्टिक नर्व जीता होता है, ऑप्टिक नर्व जुड़ा होता है, वो हमें इसको सीधा प्रदान करता है, जो कि तंत्रिका से कन्वर्ट होता है, क्लियर है।
अब ने, वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सामान्य नेत्र के निकटतम बिंदु क्या है? देखिए मैं कंसेप्ट बताता हूँ सामान्य नेत्र के लिए। देखिए इसे आप लोग कॉपी में लिख लेंगे, आप लोग काम आएगा ये, ठीक है। तो देखिए सामान्य नेत्र के लिए बिंदु बता रहा हूँ, देखिएगा ध्यान। सबसे पहले फ्रेंड्स देखिए सामान्य नेत्र का एक होता है निकटतम बिंदु, एक होता है दीर्घतम। तो जो निकट बिंदु होता है वह निकट जो बिंदु होता है फ्रेंड्स वह 25 होता है, और जो दीर्घ होता है वह अनंत होता है। याद हुआ आप लोग को, लिख दिया हूँ, आप लोग इसे याद कर लीजिएगा। देखिए निकट हम लोग बोलते हैं 25 सेंटीमीटर, क्लियर है। और जो दीर्घ होता है इसे ये होता है फ्रेंड्स अनंत, अब अनंत को इन्फिनाइट भी कहते हैं, क्लियर है। तो यानी ऑप्शन नंबर क्या होगा, निकट बिंदु क्या होगा, 25 सेंटीमीटर। ध्यान दीजिए सेंटीमीटर में होनी चाहिए, क्लियर है। And very next question is, मानव नेत्र में प्रतिबिंब की प्रतिकृति क्या होती है? तो अभी तो मैं बताया तो वास्तविक और उल्टा होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन आता है कहाँ बनता है, तो रेटिना में। नेक्स्ट, जरा दृष्टि दोष होने का क्या कारण है? तो देखिए जरा दृष्टि दोष होने का जो पीछे रीजन जो था फ्रेंड्स वह समंजन क्षमता का घट जाना। क्या होता है फ्रेंड्स? समंजन क्षमता का घट जाना। और समंजन क्षमता वो होता ना, नेत्र की वह क्षमता ना जो फोकस दूरी को समायोजित करता है, ठीक है। अब देखिए अगर आप मान लीजिए बाई चांस किसी को जरा दृष्टि दोष होता है तो वह उसके लिए द्विफोकसी लेंस का यूज करेगा। कैसा लेंस का यूज करेगा फ्रेंड्स? द्विफोकसी, और इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं बाईफोकल लेंस। क्या कहेंगे friends? Bifocal lens. Very nice. तो बाईफोकल लेंस होता क्या मैं बताता हूँ। बाईफोकल अर्थात इसमें एक ऐसा इसमें चश्मा होता ना जो ऊपर में आपका अवतल लेंस का होता है, अवतल, ठीक है फ्रेंड्स, और जो उसका जो निचली पार्ट होता है वह उत्तल लेंस का बना होता है। अर्थात the combination of concave and convex lens is called as bifocal lens. Clear है, इसे आप लोग याद कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो देखिए इस टाइप से आपका रहेगा, ये क्या है, कनकेव है ये, और यहाँ पे फिर नीचे इस टाइप से ये जुड़ा रहेगा, फिर आपका इस टाइप से चश्मा होता है, इस टाइप से आप लोग बना सकते हैं। यानी कि फ्रेंड्स इस टाइप से आपका चश्मा रहेगा। कलर मैं कर देता हूँ, देखिए गांधी जी का चश्मा याद भी कर सकते हैं, ठीक है। And very next question is, अभिनेत्र लेंस की क्षमता जिसके कारण वो अपने फोकस दूरी को समायोजित कर लेता, क्या कहलाता? अभी तो मैं बताया था, तो इसे बोलते हैं समंजन क्षमता। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? समंजन क्षमता। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सी रासायनिक अभिक्रिया संतुलित है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप लोग चलते हैं, तो ऑप्शन नंबर देखिए सी, ये जो है ना आपका क्या है, ये संतुलित है। अर्थात अब देखिए संतुलित रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं? वही रासायनिक अभिक्रिया इसमें अभिकारक, फ्रेंड्स अभिकारक आप लोगों को बताया था ना, अर्थात जो रासायनिक अभिक्रिया में पार्टिसिपेट करते हैं, तो जिसमें अभिकारक का उत्पाद अर्थात दोनों का अगर परमाणु की संख्या आपस में बराबर है, किसकी संख्या, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है किसकी संख्या, तो परमाणु का। तो अगर अभिकारक और उत्पाद में परमाणु की संख्या अगर आपस में बराबर है तो उसे बोलेंगे संतुलित रासायनिक अभिक्रिया।
And very next question is and very important question now. देखिए क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, इसे वीवीआई कर लीजिए आप लोग। क्या लिख रहा है देखिए, ये इक्वेशन दिया हुआ है। अब इसमें बोल रहा उपचयन और अपचयन किसे हो रहा है, तो कंसेप्ट समझिए। सबसे पहले फ्रेंड्स उपचयन के बारे में आप लोग जानिए। देखिए उपचयन, उपचयन को हम लोग कहते हैं ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन इंग्लिश वर्ड्स होता है, ठीक है। तो इसमें वे रासायनिक अभिक्रिया होती है, इसमें ऑक्सीजन की संख्या में वृद्धि होती है और हाइड्रोजन की संख्या में कमी होती है, क्लियर है। और इसमें इलेक्ट्रॉन लॉस करता है। तो देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिए, सबसे पहले देखिए यहाँ पे एच में देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन आ गया ना, तो एच टू में ऑक्सीजन आ गया ना, तो इसका देखिए तो ऑक्स उपचयन कहाँ पे हो रहा, तो हाइड्रोजन में हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन में ऑक्सीजन नहीं था लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन आ गया। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अपचयन जो उपचयन जो रहा हाइड्रोजन में हो रहा, ठीक है। और अपचयन, अपचयन में जहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या में कमी आती है, देखिए ध्यान दीजिए इसमें ऑक्सीजन था लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो उपचयन हो रहा किसमें, सी यू ओ में। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी होगा, एच टू और सी यू ओ। मैं बता देता हूँ बढ़िया से ताकि कंफ्यूजन ना हो। देखिएगा यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, यहाँ एच में क्या था, यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की संख्या में फिर वृद्धि हुआ इसलिए ऑक्सीडेशन हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सी यू में ऑक्सीजन की संख्या में क्या हो रहा, कमी हो रहा, तो ये रिडक्शन हो गया, क्लियर है। नेक्स्ट, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? अगर आप मेरी बातों को सुन रहे होंगे तो आप लोग कंसेप्ट पकड़ सकते हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को बोलते हैं अभिकारक, अभी मैं बोला था, ठीक है। भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें एक आता है उत्पाद, जो जो निर्मित जो पदार्थ है उसे बोलते हैं उत्पाद। और उत्प्रेरक, उत्प्रेरक के रूप में निकेल का प्रयोग करते हैं और कैडमियम का। ये आप लोगों का चौथा चैप्टर में पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। नेक्स्ट, किसी रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद का कुल द्रव्यमान अभिकारक के द्रव्यमान के क्या होता है, हमेशा बराबर होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, बराबर होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी। ये आपका द्रव्यमान संरक्षण का रूल फॉलो करता है, जिसे केमिस्ट्री के पिता लेवाइजी ने दिया था, ठीक है। Next, C H four plus O two C O two plus H two O ऊर्जा, ये जो है ना आपका ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, क्योंकि देखिए इसमें ऊर्जा नहीं कर रहा ऊष्मा के साथ साथ, ठीक है, इसलिए। नेक्स्ट, ए प्लस अम्ल, देखिए ये कौन सा अभिक्रिया, देखिए यहाँ ध्यान दीजिए क्या लिख रहा है फ्रेंड्स, ए प्लस अम्ल। मान लीजिए कि मैं आप लोग के सामने एक को ए मान लेता हूँ, एक यहाँ पे हम लोग फ्रेंड्स मान लेता हूँ, कोई भी यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलेंगे ना तो सी ओ थ्री होगा, कार्बोनेट बोलूँगा इसको, ठीक है। तो सी ओ थ्री को यूज कर दीजिए ना, प्लस अम्ल, यानी कि मान लीजिए एच सी एल यूज करता हूँ, तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं H two C O three बनेगा, hydrochloro H two C O three बनेगा, फिर एच टू आप लोग बाहर निकाल सकते हैं, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में नीला पत्र डालने पर वह लाल नहीं होता है? तो देखिए सबसे पहले नीला को लाल कौन करता है? आप लोगों को मैं बताया था नीला को लाल, तो नीला को लाल कौन करता है? अम्ल करता है। तो फ्रेंड्स इसमें जो अम्ल नहीं है वही इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलता हूँ। सबसे पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये तो क्षार है, ये एच एन ओ थ्री, ये तो नाइट्रिक अम्ल है, ये भी अम्ल है और ये भी अम्ल है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल इसे बोलते हैं जिसका पीएच मान जीरो होता है, इसे एसिटिक अम्ल बोलते हैं, इस अर्थात एथेनोइक अम्ल भी बोलते हैं, इसे नाइट्रिक एसिड कहते हैं, ठीक है। इसका प्रयोग सोना गलाने में करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड अर्थात एन ए ओ एच। अब इसका पीएच मान कितना होता है फ्रेंड्स, आप लोगों को पता होगा वन फोर अर्थात फोर्टीन होता है। क्लियर है। नेक्स्ट, दिए गए किस लवण में क्रिस्टलीय का जल मौजूद है? तो ध्यान दीजिएगा मैं कंसेप्ट दे रहा हूँ। क्रिस्टलीकरण, क्रिस्टलीकरण उसे कहते हैं ना जिसमें आपका जल का अणु होता है, अर्थात जिसमें किसी में भी अगर जल के अणु है, जल के अगर किसी में भी अणु है तो उसे बोले क्रिस्टलीकरण। तो देखिए ध्यान दीजिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्या पहला में जल है? नहीं है। सेकंड में है? नहीं है। इसमें देखिए फाइव एच टू है ना, तो ये आपका ऑप्शन सही है, थर्ड में तो नहीं, नहीं था, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो गया? बी, सी, ठीक है। अब देखिए आप लोग को और बताता हूँ, मान लीजिए कि मैं लेता हूँ आप लोगों के सामने N A two C O धोवन soda, N A two C O three ten H two O, मान लीजिए फार्मूला लिया हूँ, तो देखिए इसमें भी आपका जल है ना, तो ये भी क्रिस्टलीय जल कहलाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, जल की अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किस लवण का प्रयोग करते हैं? तो फ्रेंड्स जल की अस्थायी कठोरता को जो दूर करने के लिए प्रयोग करते हुआ सोडियम कार्बोनेट का प्रयोग करते हैं। ये फार्मूला तो गलत लिखा है, इसका सामान्य सूत्र होता है N A two C O three, ठीक है। नेक्स्ट, जल में उपस्थित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, अम्ल अपना अम्लीय गुण प्रदर्शित करता है क्योंकि, तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, क्योंकि उसमें H प्लस आयन उपस्थित होता है, ठीक है। नेक्स्ट, ए बी सी डी का पीएच मान दो चार सात चौदह है, कौन क्षारक है? देखिए सबसे पहले जिसका मान पीएच मान दो है वह अम्ल होगा अर्थात एसिड होगा, जिसका चार भी वो भी अम्ल होगा, जिसका सात है यह उदासीन होगा, जिसका चौदह हुआ क्षारक होगा। क्लियर है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया? डी। अर्थात देखिए मैं कंसेप्ट बताता हूँ, देखिए जीरो से लेकर चौदह तक पीएच स्केल होता है, जिसका मान जीरो से लेकर सात के बीच में तो उसे बोलता हूँ अम्ल, ठीक है, और सात से चौदह के बीच जो होता है उसको बोलते हैं क्षारक, और जो सात के बराबर उसे बोलते हैं उदासीन। अब आप लोग पता कर लीजिए खुद, ऑप्शन नंबर डी। इस चित्र में कौन अभिक्रिया हो रही है? तो फ्रेंड्स चित्र के अकॉर्डिंग हम लोग चलते हैं, तो देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें इतना ही चला, चित्र के अकॉर्डिंग, तो इसमें वियोजन अभिक्रिया हो रही है, ध्यान दीजिएगा वियोजन अभिक्रिया। देखिए वियोजन अभिक्रिया का एग्जाम्पल देता हूँ, मान लीजिए कि कोई एरिया, देखिए ये टूट कर अगर ए प्लस बी हो रहा है तो इसे बोलेंगे वियोजन अभिक्रिया, ठीक है। नेक्स्ट, भोजन एवं अन्य पदार्थों को शरीर में एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए कौन जैव प्रक्रम उत्तरदायी है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, अर्थात एक जगह से दूसरी जगह अगर भोजन जाता है उसे हम बोलते हैं संवहन। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? संवहन। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण में निम्नलिखित में से किस पदार्थ की आवश्यकता नहीं होती है?
तो प्रकाश संश्लेषण में किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चले तो फ्रेंड्स कार्बोहाइड्रेट होगा, क्योंकि इसका काम होता है भोजन को पचाना, ये भोजन का कार्य करता है, ठीक है। बाकी जल का भी प्रयोग होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का, क्लोरोप्लास्ट का भी होता है, ठीक है। मैं कुछ बता देता हूँ एक्स्ट्रा, देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले प्रकाश संश्लेषण का कंडीशन देखिए, ये होता है C O two plus H two होता है। अब इसकी उपस्थिति में, यूवी की उपस्थिति में आपका ये कार्बोहाइड्रेट बनाती है, ठीक है। मनुष्य में किस प्रकार का पोषण होता है? तो फ्रेंड्स मनुष्य में जो पोषण होता है वह आपका प्राणी समभोजी पोषण होता है, प्राणी समभोजी पोषण होता है, ठीक है। अब देखिए स्वयं पोषी पोषण क्या होगा? हरा पेड़ पौधा होगा, हरे पेड़ पौधा, इसे आप लोग याद कर लेंगे, ठीक है। अब मृतजीवी पोषण क्या होगा? कवक वगैरह होगा। परजीवी पोषण क्या होगा? अमरबेल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, वसा के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम उत्तरदायी है? तो फ्रेंड्स वसा के जो पाचन होता है उसके लिए जो एंजाइम जो इंपॉर्टेंस होता है वह लाइपेज होता है। कौन सा होता है फ्रेंड्स? लाइपेज। तो लाइपेज एक एंजाइम है। क्या है ये फ्रेंड्स? लाइपेज एक एंजाइम है जो वसा का पाचन करता है। अर्थात बच्चों में जो दूध जो पचता है, अर्थात जो बच्चों में जो जो दूध जो पीता है उसी में लाइपेज पाई जाती है, ठीक है। लिपिड भी कहते हैं इसे। टाइलिन भी एंजाइम होता है जो लार में पाया जाता है। नेक्स्ट, श्वसन प्रक्रिया में ग्लूकोज का पायरुवेट में टूटना कहाँ होता है? तो फ्रेंड्स ग्लूकोज का जो पायरुवेट में जो टूटता है वह कोशिका द्रव्य में होता है। कहाँ होता है फ्रेंड्स? कोशिका द्रव्य में होता है, ठीक है। देखिए मैं बताता हूँ, देखिए मान लीजिए आपका सेल है बॉडी का, अब देखिए इसके अंदर एक केंद्रक होता है, ठीक है, केंद्रक होता है, ये केंद्रक आपका। अब इसी के अंदर मान लीजिए ब्लैक कलर देता हूँ, ठीक है, ये जो ये जो कलर है ना आपका ब्लैक ब्लैक ना, यही आपका कोशिका द्रव्य है। तो इसी में पायरुवेट टूटता है, पायरुवेट टूटता है, ठीक है, और जमा होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। पौधों में पत्तियों द्वारा बने हुए भोजन का संवहन किसके द्वारा होता है? देखिए एक आता है भोजन का संवहन। अगर भोजन का संवहन अगर आप लोगों के बीच क्वेश्चन बोलेगा तो इसका राइट आंसर होगा फ्लोएम। क्या लिखेंगे? फ्लोएम। लेकिन खनिज लवण, अर्थात खनिज लवण या फिर जल अगर बोलता ना तो उसके लिए आंसर देते जड़, ठीक है, जाइलम सॉरी, ठीक है। नेक्स्ट, किस जीव को अपना अस्तित्व, किसी जीव को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए कौन सा प्रक्रिया आवश्यक है? तो जनन। किसी जीव को अपना अस्तित्व बनाने के लिए जनन काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और जनन के दो प्रकार होते हैं, एक होते हैं लैंगिक, एक होते हैं अलैंगिक। क्लियर है? नेक्स्ट, लेकिन जनन एक जैव प्रक्रम नहीं होता है, इसे भी याद कर लीजिएगा। दिया गया चित्र किस प्रकार के जनन को प्रदर्शित करता है? सबसे पहले फ्रेंड्स यह एक अलैंगिक जनन है। अब देखिए इसमें कलिका ना, तो जहां कलिका आ गया हुआ उसे बोलते हैं कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन एक अलैंगिक जनन है जिसमें आपका जड़, तना, पत्ती से किसी का जन्म होता है। जड़, तना और पत्ती से होता है, फूल से नहीं होता है, ठीक है। तो ये पत्ती का यूज हो रहा है कलिका का, ठीक है। और तना का रहता तो हल्दी याद कर सकते हैं, आधी याद कर सकते हैं, प्याज, क्लियर है। जड़ का वो होता था गाजर याद कर सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन से खेल देता हूँ। मुकुलन से आपका किसका जन्म होता है? हाइड्रा, हाइड्रा या फिर इष्ट लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है। कायिक प्रवर्धन में ब्रायोफिलम का पौधा, द्विखंडन में अमीबा, इसे याद कर लीजिए। द्विखंडन में किसका होता है? अमीबा। अब लास्ट पुरुध्वन में होता है प्लेन एरिया, ठीक है। नेक्स्ट, बीज में भ्रूण होता है जो उपयुक्त परिस्थितियों में नवोद्भित विकसित विकसित होता है। इस प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो चौथा का जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी अर्थात फ्रेंड्स अंकुरन कहते हैं। क्या कहते हैं? अंकुरन। नेक्स्ट, गर्भाशय के किस भाग में निषेचन होता है? तो फ्रेंड्स गर्भाशय की जो जहाँ निषेचन उसे बोलते हैं डिम्ब वाहिनी, इसे इंग्लिश में बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब, इसे याद कर लीजिएगा, फैलोपियन ट्यूब कहते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब देखिए ऑप्शन से खेल देता हूँ। देखिए सबसे पहले गर्भाशय प्लेसेंटा में माँ के जो प्लेसेंटा होता है उसमें भोजन का पोषण होता है, ठीक है, डिम्ब वाहिनी में निषेचन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, जल विद्युत संयंत्र के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलते हैं तो ऑप्शन नंबर ए सही है, क्योंकि यह एक अनवीकरणीय ऊर्जा है। नेक्स्ट, सौर ऊर्जा के उपयोग की क्या सीमाएं हैं? तो सौर ऊर्जा के उपयोग की जो सीमाएं होते हैं फ्रेंड्स, इसमें केवल बिछाने की आवश्यकता होती है और उपयोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट, नाभिकीय ऊर्जा के उपयोग की क्या सीमाएं हैं? तो नाभिकीय ऊर्जा की जो सीमाएं है ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी, नाभिकीय अपशिष्ट का भंडारण में समस्या उत्पन्न करता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन ऊर्जा स्रोत का उपयोग करना पर्यावरण के लिए सबसे अधिक अच्छा है? तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन नंबर होगा थ्री, अर्थात सी एन जी होगा, यानी कि सी एन जी होगा, ठीक है। लास्ट, निम्नलिखित में से किस विद्युत संयंत्र में जीवाश्म ईंधन का प्रयोग होता है? तो फ्रेंड्स जीवाश्म ईंधन का इसमें पूरा किसका प्रयोग होता है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम लोग चलते हैं तो तापीय विद्युत संयंत्र के अकॉर्डिंग होता है। अब लास्ट क्वेश्चन है, इसमें बारे में खेल देता हूँ। देखिए सबसे पहले आप लोग पढ़ेंगे ओ टी ई सी, तो ओ टी सी ई के अकॉर्डिंग होता है ये, ठीक है। अब देखिए आप लोग को मैं पूरे का पूरे set one two three four five math का और साइंस का पूरे के पूरे अपने इस यूट्यूब चैनल में आप लोग को बता चुका हूँ। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है आप लोग ज़रूर देखिए, क्योंकि आप लोग को ये वीडियो नहीं महा वीडियो मिला है और इसमें पूरे विथ कंसेप्ट पूरे ऑपरेशन एक में पाँच मिला है विथ ऑप्शन। तो ये ऐसा क्लास कहीं नहीं मिला पूरे यूट्यूब में, आप लोग पूरे कीजिए और आप लोग का किसी चीज़ का डिमांड होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिए। चलिए थैंक यू सो मच.